ओम शांति। आज 25 सितंबर 2022 आज की अव्यक्त मुरली से हमें बाबा गुण सिखा रहे हैं सत्यता का। सत्य अविनाशी है और सत्य को सिद्धि का वरदान है। सत्य कभी भी छिप नहीं सकता है और ना ही नष्ट हो सकता है। कभी-कभी मनुष्य असत्य का सहारा लेकर के जल्दी सफलता प्राप्त करना चाहता है, शॉर्टकट्स लेना चाहता है, लेकिन सफलता के कोई शॉर्टकट्स नहीं होते हैं। जब वो असत्य के मार्ग पर चलकर सफलता प्राप्त भी कर लेता है, क्योंकि ये असत्य की दुनिया है और रावण का राज्य है, तो रावण भी अपनी तरह से सफलता प्राप्त कराता है और महसूस कराता है कि वो व्यक्ति सफल हो गया है। लेकिन रावण की मत पर असत्य के मार्ग पर चलकर जो प्राप्त हुई सफलता है उसकी उम्र लंबी नहीं होती है, वो अल्पकाल की सफलता होती है। और जैसे ही असत्य खत्म होता है, वो पर्दे हट जाते हैं और सत्य सामने आता है, तब मनुष्य दुख भी अनुभव करता है और सज़ा भी प्राप्त करता है। और जो सत्य के मार्ग पर चलता है उसको जो सफलता प्राप्त होती है वो सदाकालीन होती है। इसीलिए हमेशा सत्य का मार्ग चुनना है। छोटी-छोटी बातों में अट्रैक्शन में आ जाते हैं और सत्य के मार्ग को छोड़ देते हैं, लोभ में आकर के असत्य का मार्ग अपना लेते हैं। जैसे रामायण की कहानी हम सबने सुनी है, जब सीता ने स्वर्ण मृग को देखा तो वहाँ पर वो भी अट्रैक्शन में आ गई और जैसे राम से किनारा कर लिया, उस स्वर्ण मृग के लोभ में उसने राम को उसके पीछे भेज दिया। तो ये पहला अट्रैक्शन आया जो राम से किनारा कर दिया। फिर दूसरी बार भी भ्रमित हो गई, लक्ष्मण को भी भेज दिया। जब उसने आवाज़ सुनी और समझ लिया कि ये राम की आवाज़ है, तो लक्ष्मण को भी उसके पीछे भेज दिया। रावण के बनाए हुए जाल में दोबारा फंस गई आत्मा। इसी तरह से फिर तीसरी बार भी फेल हो गए। कैसे? जब रावण आया साधु के वेश में तो उसे भी पहचान न सकी और जो लक्ष्मण ने सुरक्षा के लिए लक्ष्मण रेखा बनाई थी उसे पार करके बाहर चले गए। तो जब बुद्धि बिल्कुल भी लॉक हो जाती है, उसे समझ ही नहीं आता है, कितना भी समझाएं, असत्य के मार्ग पर वो सत्य निर्णय नहीं ले पाते हैं और माया से रावण के रचे हुए जाल में आत्मा फंस जाती है। ऐसे तीन तीन बार जो गलतियां की, फंसते गए, फिर सीता को शोक वाटिका में जाना पड़ा। तो दुख का अनुभव करती है आत्मा जब वो असत्य के मार्ग पर चलती है। इसीलिए परमात्मा जो परम सत्य है और हम आत्मा भी सत्य स्वरूप हैं जो अविनाशी हैं, अपने सत्य स्वरूप में रहना है और परमात्मा की कंपनी में रहना है, उसके साथ कंबाइंड रहना है, तो माया कभी भी धोखा नहीं दे सकती है। तो सत्य के साथ रहें और सदा विजयी बने, सफल बने। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।